हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल RACHNA STUDY POINT पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं आपकी आगामी परीक्षा कनिष्ठ सहायक के लिए इम्पोर्टेंट एमसीक्यूज़। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। आपका आज का पहला प्रश्न है, टिहरी गढ़वाल के मजदूरों से संबंधित आंदोलन कौन सा है? टिहरी गढ़वाल के मजदूरों से संबंधित आंदोलन है दोस्तों आपका ढांडक आंदोलन। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है, बद्री विशाल के कपाट खुलने से पूर्व किस मेले का आयोजन किया जाता है? बद्री विशाल यानी कि बद्रीनाथ के कपाट खुलने से पूर्व बद्रीनाथ में तिमुंडा मेले का आयोजन किया जाता है। तीसरा प्रश्न है, गोखले नामक आभूषण किस अंग में पहना जाता है? गोखले नामक आभूषण पहना जाता है दोस्तों बाजू में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, 1906 में कुमाऊं संस्कृति के प्रमुख केंद्र हुक्का क्लब की स्थापना किसने की थी? 1906 में कुमाऊं संस्कृति के मुख्य केंद्र हुक्का क्लब की स्थापना चिरंजीव लाल शाह ने की थी और हुक्का क्लब स्थित है आपका अल्मोड़ा जनपद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समय साक्षी उपन्यास के लेखक हैं। समय साक्षी उपन्यास के लेखक हैं दोस्तों हिमांशु जोशी। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। छठा प्रश्न है, जिला ब्रिटिश गढ़वाल का गठन कब किया गया? जिला ब्रिटिश गढ़वाल का गठन किया गया था अठारह सौ उनचालीस में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सातवां प्रश्न है, जनकताल किस जनपद में स्थित है? जनकताल स्थित है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर ए उत्तरकाशी में। नेक्स्ट है, फांसी गदेरा किस जनपद में है? फांसी गदेरा स्थित है दोस्तों आपका नैनीताल जनपद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मापुरी जलप्रपात किस जनपद में स्थित है? पद्मापुरी जलप्रपात स्थित है दोस्तों आपका नैनीताल जनपद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस धाम को शाश्वत तीर्थ के नाम से जाना जाता है? शाश्वत तीर्थ के नाम से जाना जाता है बद्रीनाथ धाम को। बिसुड़ी ताल किस जनपद में स्थित है? बिसुड़ी ताल स्थित है आपका रुद्रप्रयाग जनपद में। वधु मूल्य चुकाने की प्रथा किस जनजाति में प्रचलित है? वधु मूल्य चुकाने की प्रथा आपकी राजी जनजाति में प्रचलित है। नेक्स्ट है, कुली एजेंसी का प्रारंभिक प्रयोग किस जनपद के द्वारीखाल क्षेत्र में रहा? कुली एजेंसी का प्रारंभिक प्रयोग रहा आपके पौड़ी जनपद के द्वारीखाल क्षेत्र में। उत्तराखंड के किस मंदिर के समीप चंद्रशिला स्थित है? चंद्रशिला स्थित है उत्तराखंड के तुंगनाथ मंदिर के समीप। झुमड़ा किस जनजाति का नृत्य है? झुमड़ा है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर ए थारू जनजाति का नृत्य।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी रियासत में भू व्यवस्था की देखरेख करने वाले अधिकारियों की सुविधा हेतु लिया जाने वाला कर है। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका बराकर कर। नेक्स्ट है, किस योजना के तहत आईटीबीपी जवानों द्वारा आपदा के समय चिकित्सा सेवा उपलब्ध कराना है? दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका हिमवीर संजीवनी योजना। नेक्स्ट है, किस जनजाति में बैठान विवाह प्रथा प्रचलित थी? बैठान विवाह प्रथा प्रचलित थी दोस्तों आपकी पोक्सा जनजाति में। उत्तराखंड में मझीम किस धर्म का प्रचारक था? उत्तराखंड में मझीम था दोस्तों आपका बौद्ध धर्म का प्रचारक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवराना मेला किस जनपद में लगता है? देवराना मेला लगता है दोस्तों उत्तरकाशी जनपद में। उत्तराखंड में कुली बेगा प्रथा पुस्तक के लेखक हैं। उत्तराखंड में कुली बेगा प्रथा पुस्तक के लेखक डॉक्टर शेखर पाठक हैं। पिरूल किस पेड़ से प्राप्त होता है? पिरूल प्राप्त होता है चीड़ के पेड़ से। दूसरा प्रश्न है, डोबरा चांठी की गाथा पुस्तक के लेखक कौन है? डोबरा चांठी की गाथा पुस्तक के लेखक हैं शीशपाल गुसाई। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बाजपुर का पुराना नाम क्या है? बाजपुर का पुराना नाम है दोस्तों आपका option number A Mundiya. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पर्यावरण के क्षेत्र में अवधेश कौशल जी को किस वर्ष पद्मश्री सम्मान दिया गया? पर्यावरण के क्षेत्र में अवधेश कौशल जी को पद्मश्री सम्मान दिया गया दोस्तों ऑप्शन नंबर ए 1986 में। नेक्स्ट है, प्रजामंडल को टिहरी रियासत ने कब मंजूरी दी थी? प्रजामंडल को टिहरी रियासत से मंजूरी मिली थी दोस्तों ऑप्शन नंबर बी 21 अगस्त 1946 को। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा किला अल्मोड़ा जनपद में नहीं है? अल्मोड़ा जनपद में नहीं है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर ए सिरमौरी किला। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। गढ़वाल का नाना फडणवीस या चाणक्य किसे कहा जाता है? गढ़वाल का नाना फडणवीस या चाणक्य कहा जाता है पुरिया नैथानी को। टिहरी राज्य में प्रथम जन आंदोलन कब हुआ था? टिहरी राज्य में प्रथम जन आंदोलन हुआ था दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर बी 1835 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी जनपद में बाल सभा की स्थापना किसने की थी? टिहरी जनपद में बाल सभा की स्थापना की थी दोस्तों सत्य प्रसाद रतूड़ी ने। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सैंतीसवां प्रश्न है, घोड़ाखाल में गोलू देवता मंदिर का निर्माण किसने कराया था? घोड़ाखाल गोलू देवता मंदिर का निर्माण बाज बहादुर चंद के द्वारा किया गया था।
नेक्स्ट है 1914 में जौलजीबी मेले की शुरुआत किसने की थी? 1914 में जौलजीबी मेले की शुरुआत की थी गजेंद्र पाल ने। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड में वनों का वैज्ञानिक प्रबंधन कब किया गया? उत्तराखंड में वनों का वैज्ञानिक प्रबंधन अठारह सौ चौरासी में किया गया। गोगिया पासा का संबंध है, गोगिया पासा का संबंध है दोस्तों आपका जादूगर से। नेक्स्ट है, निम्न में से बागबटी क्या है? बागबटी है दोस्तों आपकी ऑप्शन नंबर ए परंपरागत खेल। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से सही युग्म का चयन करें। इनमें से जो आपका सही युग्म हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा आपका ए और बी दोनों, यानी कि राठवाहिनी नदी रामगंगा की सहायक नदी है और नारद नदी नयार नदी को कहा जाता है, यानी ये इनके उपनाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड में वनों का वैज्ञानिक प्रबंधन कब किया गया? अठारह सौ चौरासी में वनों का वैज्ञानिक प्रबंधन किया गया था। गोगिया पासा का संबंध है, गोगिया पासा का संबंध है जादूगर से। नेक्स्ट है, निम्न में से बागबटी क्या है? निम्न में से बागबटी है परंपरागत खेल। निम्न में से सही युग्म का चयन करें। सही युग्म हो जाएगा आपका राटवाहिनी नदी रामगंगा को और नारद नदी नयार नदी को, यानी कि ए और बी आप दोनों आपके राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट है और आज का आखिरी क्वेश्चन है, मानोदय काव्य में कुमाऊं के लिए किस शब्द का प्रयोग किया गया है? मानोदय काव्य में कुमाऊं के लिए किया गया है कुर्मांचल शब्द का प्रयोग। तो दोस्तों ये थी आपकी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना। Okay, thank you.